प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी सरकार को चार साल होने वाले हैं इन चार सालों में मोधी सरकार कई मुद्दों पर विपक्ष के निशाने पर रही है लेकिन सरकार ने कई ऐसे कारे भी किये हैं जो की आमजनता के हित में है मोधी सरकार के चार साल पूरे होने पर आज हम आपको बता रहे हैं सरकार की ओर से किये गए वो कारे जो का बिल इतारीफ है आईए जानते हैं मोधी सरकार की उपलब्या ब्रश्टाचार मुक्त सरकार प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी सरकार की आज बात ये है कि सरकार के मंतरी ब्रश्टाचार से दूर रहे हैं जिस तरह पिछली सरकार जी सकैम, कोयला सकैम, कॉमन वेल्ट सकैम, चोपर सकैम, आदर्ष सकैम के आरोपों में घिरी रही, उससे उलट मोधी सरकार में भष्टाचार के मामले कम आए, हालां कि राज्य सरकारों पर घोटालों के आरोप लगे जन्धन योजना प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने साल 2014 में जन्धन योजना की घोशना स्वतंतरता दिवस के मुके पर की थी इस योजना का मकसद देश के हर नागरे को बेंकिंग सुविधा से जोड़ना है और इन योजना के तहत 31.3 एक करोड लोगों को फायदा भी मिला है बताया जाता है कि आर्थिक जगत के क्षेत्र में ये दुमिया की सबसे बड़ी योजना है इसने एक सब्ता में सबसे अधेक एक करोड असी लाग च्यानवे हजार एक सौतीस बेंक खाते खोलने के लिए गिनीजी वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया जी ए सटी जी ए सटी का मतलब है एक राश्ट्र एक टैक्स इस नई टैक्स सिस्टम में सभी वस्तूओं के अलग-अलग टैक्स नहीं देना होगा और पूरे देश में एक ही टैक्स व्यवस्था लागू की गई है यह साल 1990 के बाद से अर्थ व्यवस्था के उड़ारी करण के बाद ये वितियक्षेत्र में सुदार को लेकर सबसे बड़ा कदम है जिसे लागू करने के लिए पिछली सरकार प्रयासरा थी मोदी सरकार ने एक जिलाई 2017 को समान और सेवा जी ए सटी संसत के सेंट्रल हॉल में आधी रात को संसत के विशे सत्र में शुरू किया उजवला योजना यह योजना ग्रामीन खशेत्रों में रहने वाले उन परिवारों के लिए वर्दान साबित हुई है जिनके पास गैस कनेक्शन नहीं था और उन्हें खाना बनाने के लिए कई मुश्किलों का सामना करना पड़ता था इस योजना के माध्यम से उन परिवारों तके LPG कनेक्शन पहुँचाया गया और ग्रामीन महिलाओं को सशक्त भी किया गया इस योजना के तहट ग्रामीन इलाकों में रहने वाले BPL राशनकार धार को को मुफ्त में से लेंडर दिया जाता है सरकारी आकणों के अनसार तीन करोड परिवार इसके लाभार थी है डिजिटाइजेशन की तरह हम कदम मोधी सरकार ने पिछले चार सालों में डिजिटाइजेशन पर काफी जोड दिया है अब बेंकिंग क्षित्र से लेकर अन्य सरकारी कारियों में डिजिटाइजेशन को बढ़ावा मिला है जिससे लोगों को काफी राहत मिली है इसमें मोधी सरकार की डिजिटल भुकतान को आसान बनाने बनाने वाली भीम इप भी शामिल है इस इप के तहित पैसे सीधे बेंक अकाउंट में ट्रांस फर किये जा सकते हैं। आपको बता दें कि इस योजना को 8 अप्रेल 2015 को लॉंच किया गया था। उडान यहां मोधी सरकार की अहम योजनाओं में से एक है जिसका उद्देश आम आदमी को हवाई सेवा उपलब्द कराना है। इसकी शुरुआत 2016 में की गई और करीब 128 रूड पर सस्ती दरों पर फ्लाइट उपलब्द करवाई जा रही है। स्वक्ष भारत अभियान इसकी शुरुआत प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने अपने कारेकाल के पहले साल से ही कि थी और उसे काम्याबी भी मिली। इस योजना के तहित पूरे देश में सफाई के लिए विशेश कारे किये गए हैं जिसमें शौचालि निर्मान से लेकर कच्रा निस्तारन भी शामिल है। पहल योजना डायरेक्ट बेन युफिट टानसपहर्स के रूप में सबसीडी सीधे बेंक खातों में जमा कराए जाने को लेकर फैसला किया गया है। इस से लिके जोर किसी हेरा पेरी की गुनजाइश खत्म हुई है। पहल योजना के तहित L.P.G. सबसीडी सीधे बेंक खातों में जमा कराई जाती है। जिसका गिनिजबुक आफ रीकॉर्ड में भी नाम दर्ज है। इस योजना के तहित 14.62 करोड से अधिक लोगों को सीधे नकद सबसीडी मिल रही है। इस योजना ने करीब 3.34 करोड नक ब्लोकाओं अटन में पारदर्शी निलामी, परियावरन संबंधी मंजूरियों के लिए ओनलाइन आविधन, कई निविदाओं के लिए ओनलाइन व्यवस्था की शुरुआत की गई। साथ ही सबसीडी जैसी सुविधाओं में पारदर्शिता की गई। कोशल विखास प् सरकार खुद भुखतान करती है। सरकार इस स्कीन के जरिये कम पढ़े लिखे या दसवी, बारह वी कक्षा ड्रॉप आउट युवाओं को कशल प्रशिक्षिन देती है। सरकार ने 2020 तक एक करोड़ युवाओं को कशल प्रशिक्षिन देने का लक्षे रखा है। मेक इन इंडिया मोदी सरकार ने भारत के निर्मान ख्रेत्र को बढ़ावा दिने के उद्देशे से मेक इन इंडिया पहल की शुरुआत की। इसके तहित कैपिटल गुट के साथ नई तकनीक और आधुनेक्ता को बढ़ावा दिया जाता है। इस स्कीन के लिए 9.37 करोड रुपे का प्रावधान किया गया। तीन तलाक और हंज यात्रा तीन तलाक पर मोदी सरकार ने एतिहा से कदम उठाया है जिसका लंबे समय से विरोट किया जा रहा था। सरकार ने लोगसभा में कई संचोधन प्रस्ताव खारिज होने के बाद मुसलिम भी मेन प्रोटेक् खुद ही वेहन करना होगा। बता दें कि कई मुसलिम संगठन सबसीडी खत्म करवाना जाहते थे।